हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का PW IIT JAM CSIR NET YouTube channel पर। मेरा नाम है हितेश एंड आज हम बात करने वाले हैं regarding the IIT JAM examination के बारे में। आ, इस एग्जाम के बारे में जितनी भी बातें आपको जाननी चाहिए, जो भी आपके नॉलेज में होनी चाहिए, वो सारी बातें हम इसके बारे में आज करने वाले हैं। जैसे हम ट्वेल्थ क्लास में होते हैं, जब हम बीएससी में एंट्री करते हैं या BSc first year second year तक भी लोगों को इसके बारे में आइडिया नहीं होता कि हाँ ऐसा कुछ एक एग्जाम भी है जो ऐसी चीज दिला सकता है जो हमने सोची भी नहीं है। ठीक है, मैं ये पहले भी बोल चुका हूं, ये एक ऐसा एग्जाम है जो है ना कि जिसकी अवेयरनेस लोगों में सच में बहुत कम है। ये आपको मास्टर्स करवाएगा ऐसी जगह से जहां पर आप शुरू से पहुंचना चाहते थे, है ना, जहां पर आप जाना हमेशा से चाहते थे, तो वहां पर दोबारा पहुंचने का एक जरिया है। आईटी से मास्टर्स अगर आपको करनी है तो IIT JAM उसका एक जरिया है। ठीक है, और आप देखोगे आपके बहुत सारे सीनियर्स इसकी तैयारी कर रहे होंगे, तो जो भी लोग इसकी तैयारी करना चाहते हैं, जो भी लोग इसके बारे में जानना चाहते हैं, उनके लिए वीडियो होगी। इसमें हम सारी बातें करेंगे बच्चे। IIT JAM क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, नंबर ऑफ सीट्स क्या है, इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है, है ना, आ, क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, बेनिफिट्स क्या होंगे IIT JAM में, एग्जाम पैटर्न क्या होगा, ये सारी बातें आज हम करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। आ, क्या है IIT JAM। तो सबसे पहले एक बात आपको ये भी जाननी चाहिए कि हर साल अलग-अलग ऑर्गेनाइजिंग इंस्टीट्यूट होते हैं, आईआईटीज ही होती है, आईएससी भी होती है। जैसे जैम 22 जो ऑर्गेनाइज किया था वो आईआईटी रुड़की ने किया था and 23 IIT Guwahati is going to be organised. तो ये बातें आपको पता होनी चाहिए। हालांकि इससे तैयारी से कोई लेना देना नहीं है, आपको हमेशा तैयारी पूरी ही करनी है, ऑर्गेनाइजिंग से आपको कुछ नहीं फर्क पड़ने वाला, जस्ट आपको बताया है। अब इस पूरी वीडियो में हम क्या-क्या बातें करने वाले हैं, ये सारी बातें आज हम करेंगे कि IIT JAM क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, important dates, number of seats, exam pattern, benefits and important tips. Sir आपकी क्या टिप्स होंगी अगर ये एग्जाम हम आपसे पूछे कि कैसे क्लियर किया जा सकता है, तो आप क्या सलाह देना चाहोगे वो भी आप बता देना, तो वो भी उसके बारे में भी कुछ बातें लास्ट में हम जरूर करेंगे। सबसे पहले जैम एक जॉइंट एडमिशन टेस्ट है फॉर मास्टर्स, ठीक है, जो basically IITs and IISc conduct करवा रही है सिंस 2004 से, है ना। ऑब्जेक्टिव इस एग्जाम का ये है कि बच्चा, है ना, साइंस को थोड़ा और आगे तक पढ़े, रिसर्च वैल्यू को थोड़ा समझे कि क्या है देश में रिसर्च की जरूरत, और इसके लिए अगर आपको ये करना है तो इंस्टीट्यूट भी बेहतरीन होने चाहिए, और वो इंस्टीट्यूट आपके आईआईटीज होते हैं, एनआईटीज होते हैं, आईएससी होते हैं, आईसर होते हैं and other central funded technical institute भी यहाँ पर मौजूद है, जिनका नाम है क्या, आ, जिनका नाम है JNCSR, IISER Bhopal, IISER Pune and IIPE। ठीक है, ये इंस्टीट्यूट्स आईआईटीज हो गया, एनआईटीज हो गया एंड आईएससी। बेसिकली जो लोग मास्टर्स करने जा रहे हैं उनका focus IITs, NITs and IISc तीन लोगों पर ही ज्यादा होता है, होना भी तीन लोगों पर ही चाहिए।
तीन में से भी एक को करना है तो आईआईटी, ये आपको ध्यान रखना चाहिए। अगर आपको मास्टर्स करनी है तो उससे बेहतरीन कोई भी जगह आपके लिए नहीं होगी। क्यों इतने बेनिफिट्स क्यों है वहां से करने के बाद, ये सारी बातें है ना, वो पॉइंट है ना जो बेनिफिट्स ऑफ IIT JAM, वहां पर हम जरूर देखेंगे। तो ये सेवन पेपर हैं जिसमें जैम 2023 टारगेट करवाया जाएगा। इन सात एग्जाम के लिए पेपर होगा JAM, that is JAM BT, JAM biotechnology, JAM geology, JAM chemistry, JAM mathematics, JAM economics and JAM physics, and last one is JAM mathematical statistics. इन सात एग्जाम के लिए जैम करवाया जा रहा है 2023 में, ठीक है। आप जिस भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में इंटरेस्ट रखते हो उसमें आप धुआं बना सकते हो, अपना छाप छोड़ सकते हो उस एग्जाम के लिए, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा। देखो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर हम बात करें आज से पहले है ना, प्रीवियस एग्जाम्स के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया 21 से पहले ये था कि आपको कुछ पर, मिनिमम परसेंटेज होनी चाहिए, मगर अब ये नहीं है। अब जस्ट आपको क्वालिफाइंग डिग्री पास करनी होगी एंड आपको क्वालिफाइंग डिग्री जो पास है उसका प्रूफ भी 1 सितंबर 2023 को देना होगा। ऐसा होता है कई लोगों को ये मन में डाउट होता है कि सर लेट सपोज हमारा रिजल्ट नहीं आया और आईआईटीज में एडमिशन होने लग गए तो कोई दिक्कत नहीं है, आपका रिजल्ट सितंबर वन, फर्स्ट सितंबर तक तो पक्का आ ही जाएगा। और सिर्फ आपको क्वालिफाइंग डिग्री का ही प्रूफ नहीं, और भी जो मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जैसे कि एजुकेशनल क्राइटेरिया हर सब्जेक्ट के लिए बच्चे अलग अलग होता है। जैसे मैं केमिस्ट्री के लिए बता सकता हूँ, कुछ ही आईआईटीज हैं जो ऐसा मानती है कि ट्वेल्थ में कोई भी सब्जेक्ट हो चल जाएगा, मगर बहुत सारी आईआईटीज ये मानती है कि ट्वेल्थ क्लास में मैथ्स होनी चाहिए तभी आपको एमएससी केमिस्ट्री मिलेगा। अब ये बच्चा सोचता तक नहीं है कि भैया एमएससी केमिस्ट्री करने के लिए ट्वेल्थ क्लास में मैथ होना जरूरी था, मगर ये सच्चाई है। इसके ऊपर मैं एक वीडियो भी बनाऊंगा, एक वीडियो मैं जरूर बनाऊंगा आपको ये सारी चीजें बताने के लिए। ऐसे ही पर्टिकुलर हर सब्जेक्ट में कुछ आ, ऐसी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो जरूरी होती है वो भी आप एक बार देखेंगे, तो ये वीडियो भी जरूर बनाई जाएगी, ठीक है। और वो सारी जो एजुकेशनल क्राइटेरिया है वो भी सितंबर वन तक आपको सबमिट करना होता है, है ना। कई जैसे स्टूडेंट्स मेरे थे जिन्होंने जैम में अच्छी रैंक ली, मगर उन्हें बाद में पता लगा कि ट्वेल्थ क्लास में तो मैथ है नहीं, और बहुत सारी जो अच्छी अच्छी आईआईटीज हैं वो ट्वेल्थ में मैथ्स मांगती है। तो इसका सॉल्यूशन है, आप अभी भी ट्वेल्थ क्लास का मैथ देख सकते हो, दे सकते हो। तो अभी भी मैं उसके लिए एक वीडियो बाद में बना दूंगा, वो सारी इंफॉर्मेशन भी आपके लिए शेयर जरूर करूंगा, ठीक है। देन आपके लिए इंपॉर्टेंट डेट्स क्या होगी बच्चे, इंपॉर्टेंट डेट्स है ना, सितंबर सेवन को IIT JAM का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुआ था, अक्टूबर इलेवन तक लास्ट डेट थी, एंड जैन 23 को IIT JAM के एडमिट कार्ड आएंगे। ट्वेल्थ ऑफ फरवरी को IIT JAM का एग्जामिनेशन है। अब वो किस शेड्यूल में होना है, किस किस टाइम पे कौन सा एग्जामिनेशन है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। एंड फेब मार्च 22 तक आपका अराउंड होली है ना, मेरे को याद है आ, होली थी अगले दिन जब मेरा रिजल्ट आया था, तो अराउंड होली के आसपास ही इसका रिजल्ट आता है, ताकि आप अच्छी एक होली बना सको। तो आपका जैम का जो रिजल्ट आएगा वो 22 मार्च को आएगा, ठीक है जी।
जिन्होंने ये फॉर्म फिल किया है जैम 23 उनके लिए है। ऐसे ही जैम 24 भी आप अराउंड शुरू कर लो कि सितंबर में 23 में जैम 24 का फॉर्म निकलेगा, तब आपको अपने आप को अवेलेबल करना है वो फॉर्म के लिए फिल करने के लिए। कौन लोग इसको दे सकते हैं? जो अपीयरिंग है, लास्ट ईयर में अपीयर कर रहे हैं वो लोग इनको दे सकते हैं, क्योंकि आपको सितंबर तक अपनी डिग्री दिखानी होगी। तो जो लोग लास्ट ईयर में है, फाइनल ईयर में है, वो लोग ये दे सकते हैं, या जो पास आउट है, बीएससी डन कर चुके हैं, वो लोग ये एग्जामिनेशन दे सकते हैं, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देन क्या शेड्यूल होगा वो वाली बात करेंगे। संडे को 12 फरवरी को हमेशा सेकंड संडे को ही एग्जाम होता है, तो दो में होते हैं, है ना, एक फोरनून है एंड एक आफ्टरनून है। एक 9:30 टू 12:30 आपका एग्जाम होगा, जिसके ये सब्जेक्ट हैं, that is chemistry, geology, mathematics. ये 23 की बातें हैं, है ना, अभी हम 23 की बात कर सकते हैं, 24 का पूरा ब्राउचर बाद में आएगा, ठीक है। तो अभी हम इसके बारे, इसको हेल्प लेके पूरा सिस्टम समझेंगे, ठीक है। देन ये आपके चार सब्जेक्ट हैं जो आफ्टरनून में होने वाले। आगे बढ़ते हैं, नंबर ऑफ सीट्स कितनी है। तो बच्चे अगर हम बात करें आईटीज टोटल सीट्स जो दे रही है वो 3000 के अराउंड है। जैम 23-24 सेशन के लिए, एकेडमिक ईयर जो 23-24 चलेगा उसके लिए टोटल सीट्स 3000 है, वो सारे सात सब्जेक्ट की है। अब पर्टिकुलर एक एक सब्जेक्ट को हम ऐसे नहीं बता सकते, मगर सारे सारे सब्जेक्ट की 3000 के अराउंड सीट्स हैं। ऐसे ही जो NITs and other central funded technical institute है वो 2000 के अराउंड सीट्स रखती है। मैं फिर भी आपको ये सजेस्ट कर दूंगा कि आप अराउंड, अगर आप जनरल कैटेगरी में हो तो 300-400 रैंक अपनी समझो आईआईटीज में पहुंचने के लिए। ये रैंक आपको चाहिए ही चाहिए, 300 टू 400 रैंक तक आप आईआईटीज में जा सकते हो, 500 तक भी चले जाओगे। तो जनरल कैटेगरी वाले इतना जरूर टारगेट करके समझे, और यकीन मानो ये बिल्कुल भी ऐसा मुश्किल नहीं है, सुनने में लगता है मगर आप करने बैठोगे तो आप आराम से कर लोगे। क्यों पता है क्यों दिक्कत आती है? क्योंकि सुनकर ही त्याग देते हैं कि अरे यार इतनी रैंक पर एडमिशन मिलेगा, इतनी रैंक तो देश में कितने लोग देंगे। ऐसा नहीं है बच्चे। ये एग्जाम पर्टिकुलर सब्जेक्ट की अगर हम बात करूं, एक सब्जेक्ट में लगभग 15 टू 16,000 पीपल ही देते हैं, ठीक है। उसमें से आपको 500 में आना है, 500-600 के अराउंड आना है अगर आपको आईटीज चाहिए। देन एनआईटीज तो बाद में भी मिल जाती है, और ये जनरल कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। वो कट ऑफ आपको सब्जेक्ट वाइज आराम से अवेलेबल हो जाएगी, उसके रिगार्डिंग भी सारी वीडियोस आती रहेगी पर्टिकुलर अलग अलग सब्जेक्ट की। अभी हम जेनरिक लगकर चल रहे हैं, पूरा सब्जेक्ट पूरा जैम क्या है वो हम जानना चाह रहे हैं, ठीक है जी। देन नेक्स्ट हम बात करते हैं एग्जाम पैटर्न क्या होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पैटर्न के बारे में बातें करना। देखो एग्जाम तीन सेक्शन में होता है। एक है सेक्शन ए जिसमें एमसीक्यू होंगे, मतलब कि चार में से एक ऑप्शन ठीक होगा, this is section A. Section A में दो पार्ट होते हैं, एक पार्ट होता है 1 से 10 तक जिसका मार्क्स होता है 1 मार्क, एक क्वेश्चन का एक मार्क्स होता है और उसकी नेगेटिव मार्किंग होती है माइनस वन बाई थ्री।
नेक्स्ट जो सेक्शन होता है, मतलब सेक्शन, सेक्शन ए में ही दूसरा जो पार्ट है वो 10 से लेकर 30 तक, 11 से लेकर 30 क्वेश्चन तक होता है और एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का वहां से होता है और टोटल क्वेश्चन आपके 30 हो गए। तो यहां से 10 यहीं से यहां से पकड़े आपने और 40 यहां से पकड़े, तो आप सेक्शन ए लगाकर चलो कितने मार्क्स का है सेक्शन ए आपका है बच्चे 50 मार्क्स का है, ये 50 मार्क्स का है और बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये as comparison to other section ज्यादा इजी पड़ता है। हाँ, इसमें नेगेटिव मार्किंग है बट स्टिल ये अदर कंपैरिजन, इन दोनों के कंपैरिजन ये ज्यादा इजी पड़ता है, आपको ये ध्यान रखना। क्यों? क्योंकि इसमें एक ऑप्शन ठीक होता है, 4 में से एक ही ठीक करना है, तो ये ध्यान रखना 100 में से 50 मार्क्स, 50% सेक्शन ए का है, ठीक है, ये ध्यान रखना और नेगेटिव मार्किंग इस टाइप की है। देन आता है सेक्शन बी। सेक्शन बी में 10 क्वेश्चन होते हैं और एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का होता है, यानी कि पूरा सेक्शन बी बच्चे कितने मार्क्स का हो गया, 20 मार्क्स का हो गया। अब सर इसके बारे में क्या है और ये क्या लिखा हुआ है, नो नेगेटिव मार्किंग। हाँ जी, कोई भी नेगेटिव मार्किंग यहां पर नहीं होती, मल्टीपल सेलेक्टिव क्वेश्चन यहां पर होते हैं, मतलब यहां पर एक से ज्यादा आंसर सही हो सकते हैं, ए बी सी भी सही हो सकता है, ए बी सी डी भी सही हो सकता है और यहां पर कोई पार्शियल मार्किंग नहीं होती। लेट सपोज ए बी सी डी सही है और आप कहो मैंने सर ए बी सी तो लगाया था, डी ही तो नहीं लगाया, जीरो ही मिलेंगे, है ना, जीरो ही मिलेंगे। मगर मजे की बात यह है कि कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए ये 10 के 10 अटेम्प्ट किए जाते हैं और करना ही है, ना करना तो बेवकूफी होगी क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो हमें सारे के सारे अटेम्प्ट करने हैं। देन बच्चे आता है numerical answer type section C. इसमें भी दो पार्ट होते हैं, 10 क्वेश्चन होते हैं 1 मार्क्स के और 10 क्वेश्चन होते हैं बच्चे 2 मार्क्स के, ठीक है। तो ये टोटल आपका कितना बनता है, 30 मार्क्स का ये बनता है, 30 मार्क्स का अराउंड ये बनता है। टोटल 100 मार्क्स का पेपर होता है। अब ये समझो 100 मार्क्स का पेपर, 100 मार्क्स का आपका पेपर है, 100 मार्क्स का एग्जाम होगा, 60 मिनट्स होते हैं, है ना, सॉरी सिक्सटी, वन एटी मिनट्स आपके पास होंगे, 180 मिनट्स होंगे, जस्ट सेकेंड, 180 मिनट्स आपके पास होंगे 100 क्वेश्चन के लिए, अ, 60 क्वेश्चन के लिए 180 मिनट्स, ठीक है, 60 क्वेश्चन। तो ये है पूरा एग्जाम, 100 मार्क्स, 60 क्वेश्चन और 180 मिनट, यानी कि पर्टिकुलर एक क्वेश्चन के लिए बच्चे 3 मिनट होते हैं। तो ये एक ऐसा एग्जाम है जिसमें मैं आपको क्लियरली कह सकता हूं कि कोई बाहर आकर ये कभी नहीं कहेगा सर अगर 5 मिनट और मिल जाते ना तो कसम से मैं ही था जो था। भैया इनफ टाइम होता है, मतलब कि मोर देन इनफ। आप 2 घंटे में अगर आता होगा तो 2 घंटे में समेट दोगे, नहीं आता होगा तो 5 मिनट में समेट दोगे कि मेरा हो गया। तो ये समझो कि 180 मिनट 60 क्वेश्चन के लिए मोर देन इनफ है। आगे जब आप नेट दोगे या फर्दर एग्जाम दोगे तब आपको पता लगेगा कि टाइम की, अ, कीमत क्या होती है। तो इसमें टाइम की आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, बस आपको अपनी नॉलेज का यूज करना है। तो सब्जेक्ट को एकदम डेप्थ में पढ़ो, और उसको वहां पर जाके सारी अप्लाई कर दो जो चीजें आप पढ़ रहे हो, जिस भी सब्जेक्ट के आप हो। तो ये था कि भाई एग्जाम पैटर्न बच्चे क्या है। आगे बात करते हैं भाई बेनिफिट्स क्या है। ये बात करनी भी बच्चे बहुत जरूरी है, बेनिफिट्स क्या है। देखो ये पहले भी मैं आपको बता चुका हूं कि एक ऐसी जगह पर पहुंचना जहां पर आप पहुंचना शायद, अ, इलेवन ट्वेल्थ में भी जाते थे, है ना, कि हाँ आईआईटी से, अ, हम कोई भी, अ, ग्रेजुएशन करें, मगर चलो आप ग्रेजुएशन अगर आईआईटी से नहीं कर पाए तो ये एक आपके पास एक और मौका है कि आप आईआईटीज में जा सको, है ना। एमएससी कर सकते हो from IIT, masters from IIT, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा आपका एक प्लस पॉइंट है, ऐसा इंस्टीट्यूट जो आपको हेल्प करेगा। और सर ये मतलब कि सच में आईआईटी अच्छा है या इतना बस इसका इतना वो है नाम? वाकई में ही बहुत मजा आएगा आपको, बहुत शानदार मजा आएगा, है ना। एक तो कैंपस एनवायरनमेंट, आप वहां पर जाओगे तो जो, अ, बेसिक बेसिक दिक्कतें आपको, है ना, अदर इंस्टीट्यूट में अगर हो रही है तो वो यहाँ पर नहीं होने वाली है, चाहे आपकी हॉस्टल लाइफ हो, चाहे आपकी, है ना, लोगों को खाने तक की समस्या होती है, वो मतलब ये तो बहुत दूर की बात है। आपको कोई भी, अ, लैब में दिक्कत नहीं आएगी, सारे सोर्सेज अवेलेबल होंगे। अगर लैब, जैसे केमिस्ट्री में लैब की बहुत जरूरत होती है तो बहुत सारे, अ, बच्चे लैब देखकर भी नहीं आते, सीधा मास्टर में जब आ रहे होते हैं, तो यहाँ पर आपको सब कुछ पूरी कंप्लीट प्रैक्टिकल नॉलेज मिलेगी। तो ये पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिकल नॉलेज आपको यहाँ पर कंप्लीट मिलने वाली है, ठीक है जी। एंड नेक्स्ट अगर हम बात करें एक ऐसी जगह पर जहां पर सारे ही ब्रिलियंट है, जैसे कि आप अभी किसी इंस्टीट्यूट में होगे तो आप, है ना, खुद ही क्लासीफाई करके बैठे होगे कि भाई ये, ये दो चार टॉपर हैं, ये लोग एवरेज हैं और ये लोग इनको नहीं आता। ऐसा वहां नहीं चलेगा। वहां पर जो ये लोग हैं ना जो टॉप नहीं कर रहे हैं, ये भी किसी ना किसी सब्जेक्ट में बेस्ट है, किसी ना किसी चीज में बेस्ट है, कुछ ना कुछ ऐसा कर सकते हैं लाइफ में जो ये ऊपर वाला नहीं कर सकता। मतलब ये पूरी लिस्ट, सारे के सारे क्लासमेट जो आप लोग होंगे सब ए वन, मतलब कि एकदम ब्रिलियंट, एकदम फाइन माइंड, जो पूरे कॉन्फिडेंट होंगे हर चीज को लेकर, उनकी, अ, एम कुछ और होगा, हर किसी का एम आपको कुछ और मिलेगा। तो ये जो एक एनवायरनमेंट होगा ना, एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट, जहां पर हर टाइम आपको लगेगा कि नहीं मैं अभी भी बहुत कुछ अचीव कर सकता हूं, ये तो जस्ट एक सीढ़ी थी। असल बात यही है कि यहां पर पहुंचकर आपको एक सीढ़ी नजर आएगी कि हाँ ये एक स्टेप था, इसके बाद आप कई जगह पहुंच सकते हो, आप बहुत सारी चीजें सीख सकते हो, आप कैसे बोलना है, कैसे प्रेजेंट करना है जगह जगह जहां कर आपको ये चीजें समझ में आएगी। तो मतलब कॉन्फिडेंस डेवलपमेंट मैं कह सकता हूं आपको होने वाला है, ठीक है जी। एंड अब बात करते हैं पर्टिकुलरली सब्जेक्ट की। तो सबसे बड़ी बात रिसर्च, आप कंप्लीट रिसर्च ओरिएंटेड होने लगोगे और यही IIT JAM का एक मेन एम है, है ना, कि जो यंग और ब्रिलियंट माइंड है वो भी रिसर्च में आए, एकदम शानदार शानदार जो लोग हैं जो बहुत अच्छा सोच सकते हैं वो लोग रिसर्च में आए, तो वो मास्टर्स बहुत अच्छी जगह से करें, उनका प्रोजेक्ट बहुत अच्छी जगह से हो और वो बहुत अच्छी जगह आईआईटीज हो सकती है। रिसर्च आप करोगे, इंटर्नशिप आपको हेल्प करेगा, वहां पर आप इंटर्नशिप वगैरह करोगे, ठीक है, है ना। जैसे कि, अ, विंटर वेकेशन में कुछ लोग घर चले जाते हैं तो कुछ लोगों के पास इंटर्नशिप के भी ऑप्शन होते हैं, तो वो भी आप इजीली कर सकते हो और ये आपके फर्दर यूज होती है। अगर आप पीएचडी ओरिएंटेड हो तो आपको इंटर्नशिप करना काफी इंपॉर्टेंट है। Then सबसे इंपॉर्टेंट बात आपकी जॉब सिक्योरिटी, जॉब प्लेसमेंट भी एक ऑप्शन हमेशा हमेशा के लिए बच्चे है ही, ठीक है। तो ये है आपके बेनिफिट्स। और भी वहां पर जाके आप खुद इस लिस्ट में ऐड कर दोगे कि सर ये पॉइंट भी ऐड कर लो, हमने ये जाकर वहां पर नया सीखा है। सबसे बड़ी बात है आप बहुत सारी चीज सीखते हो सकते हो, मतलब कि लेट सपोज आप अपने कोर सब्जेक्ट से हटकर कुछ और भी सीख सकते हो। लोग कोडिंग सीख रहे होते हैं, लोग अलग अलग लैंग्वेजेस सीख रहे होते हैं, मतलब कि अपने आप को बिल्ड कर रहे होते हैं, अपनी पर्सनैलिटी डेवलप कर रहे होते हैं। तो ये सारी चीजें आप वहां पर जाकर सीखने वाले हो। चलिए थोड़ा टिप्स के बारे में बात कर लेते हैं कि क्या-क्या सलाह होंगी सर आपकी। तो सबसे पहली सलाह तो यही है कि अपना बेस थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग कर कर यहाँ पर एंट्री लो। ऐसा भी नहीं कि बहुत ज्यादा, जस्ट अपने इलेवन ट्वेल्थ के टॉपिक्स को गो थ्रू हो जाओ, क्या है वो टॉपिक्स, किस तरीके से देखे जा सकते हैं, एक बार उनको थोड़ा देख लो, है ना, क्योंकि 50% तो वहीं से ही होना है हर पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए। देन अब आपको इसके लिए क्या करना है, थोड़ा सा ये गड़बड़ बच्चा कर देता है, कंसाइज नहीं रहता है ना, अंतर नहीं करता कि जैम को कब रोकना है, गेट को कब देखना है और नेट को कब कैसे शुरू करना है। वो जैम में ही फैलता फैलता गेट और नेट की तरफ निकल जाता है, ऐसा नहीं करना। और ये कंसाइज और डायरेक्शनल स्टडी कैसे होती है, प्रीवियस ईयर के पेपर को एनालाइज करके। पर्टिकुलर कोई भी टॉपिक बहुत बड़े होते हैं, आपको कहाँ रुकना है, कहाँ सीमित रहना है, ये आपको जरूर पता होना चाहिए। जहां पर भी आप जैसे भी पढ़ रहे हो, आपके मेंटर आपको जरूर ये बात जरूर बता रहे होंगे और इस बात को प्लीज थोड़ा सा इंपॉर्टेंट मानना। उसके बाद इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को जरूर करो, है ना। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ये कॉन्फिडेंस जरूर देते हैं कि भाई आप पूरा पेपर एक साथ देखोगे तो अगर आपने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कर रखे हैं तो 50% क्वेश्चन आप देख पा रहे हो, जाने पहचाने लग रहे होंगे। ये कॉन्फिडेंस हेल्प करता है फर्दर टॉपिक को और अच्छे से करने के लिए। और ये भी कैसे पता लगेगा, प्रीवियस ईयर एनालिसिस से। उसके बाद अगर हम बात करें, प्रैक्टिस करो क्वेश्चंस की। कई लोग क्या होते हैं, क्वेश्चन को प्रैक्टिस करने से ही डरते हैं कि सर आप प्रैक्टिस करेंगे फिर क्वेश्चन नहीं होगा, फिर मूड खराब होगा, फिर मैं एक दो दिन के लिए पढ़ाई छोड़ दूंगा। नहीं भाई, प्रैक्टिस करो, ये प्रोसेस है, ये पार्ट है, ये आपकी पूरी जर्नी का एक पार्ट है कि क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं, गलत होंगे सही होंगे कोई दिक्कत नहीं है। और सबसे अच्छा तरीका होता है प्रैक्टिस करने का क्वेश्चन प्रीवियस ईयर, चाहे आप जैम के लगाओ, मैं आपको ये भी सलाह दूंगा कि आप गेट को भी टच कर लेना आखिर में, अभी नहीं बाद में, और गेट के वो टॉपिक जो आपके सिलेबस में है, अदरवाइज नहीं, आप सिर्फ जैम के ही प्रैक्टिस करो। फुल लेंथ मॉक टेस्ट, ये भी जरूर इंपॉर्टेंट बात है कि आप एक घंटे में कोई अच्छे से क्वेश्चन कर रहे हो, वही चीज आप दो घंटे में अगर ज्यादा क्वेश्चन दे दूं, वही चीज मैं ज्यादा क्वेश्चन देके तीन घंटे में उसी लेवल के क्वेश्चन दूंगा, तो आपकी माइंड की एफिशिएंसी डाउन होती चली जाएगी जैसे जैसे ज्यादा क्वेश्चन और लंबा टाइम आपको बैठने को कहा जाएगा। तो पहले आप इसकी आदत बनाओ कि हाँ मैं लंबे समय तक बैठकर क्वेश्चन कर सकता हूं, तो इसलिए फुल लेंथ मॉक टेस्ट देना जरूरी है। तो ये भी आप अपने प्रोसेस में जरूर डालेंगे, पूरे पूरे पेपर को सोल्व करने की कोशिश करेंगे। उसके बाद इस आ, महान वर्ड की इज्जत करो, है ना, देवता समान है टाइम, समय, समय की कीमत करो भाई। चाहे आप अब से लेकर जैम 2024 वाले हैं, जैम 2023 वाले हैं, सब लोग अपने प्लीज टाइम को मैनेज करने की कोशिश करो, टाइम वेस्ट मत करो। कोशिश करो जो भी पर्टिकुलर टाइम मिल रहा है उसे पढ़ाई में डाल दो। एक पूरी स्ट्रेटेजी आपके पास होनी चाहिए कि इस पर्टिकुलर टाइम में क्या करना है। हाँ, आपको वहां पेपर में समय की दिक्कत नहीं आने वाली, 180 मिनट 60 क्वेश्चन के लिए मोर देन इनफ होते हैं। अगर आता होगा तो वो आपका दो घंटे में हो जाएगा, नहीं आता होगा तो पांच मिनट में हो जाएगा, ठीक है। तो एक सौ अस्सी मिनट इनफ है। गलतियों को सुधारो, रेक्टिफाई करो, मिस्टेक अगर हो रही है तो उन्हें सुधारो। ऐसा होता है कि भाई क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं, उसका आंसर बी है, आपका आना ए, तो अब सर ए आ रहा है, ये चेक ही नहीं किया हमने, तो हमने बस ये देख लिया मेरा गलत है। क्यों गलत है, वहां जाकर देखो, वो सिली मिस्टेक समझ में आएगी कि आप पॉइंट पॉइंट की भी गलती कर रहे हो, एक छोटे छोटे बारीक बारीक पॉइंट की, उसको आपको नहीं करना है। एंड एम जो बच्चे आपका हमेशा हाई होना चाहिए। अगर अपने आप को इमेजिन ही कर रहे हो, है ना, ओवर थिंक करके हम इमेजिन करते हैं, तो एक ऐसी सिचुएशन में इमेजिन करना है कि मेरी रैंक आ चुकी है, मैं टॉप हंड्रेड में हूँ, घर पे सब मिठाई बांट रहे हैं, मेरी फेवरेट मिठाई, और मैं भी वो मिठाई खा रहा हूँ। तो एम हमेशा शानदार रखना है भाई, टॉप हंड्रेड तक तो रखो और फोकस करो चीज़ों पे, है ना, चीज़ों को फोकस करो। अब आप बड़े हो गए हो, मैच्योर हो गए हो, फोकस करो। क्लास में, किसी भी क्लास में बैठे हो, किसी भी टीचर के आगे बैठे हो, ध्यान से सुनने की आदत डालो। चलिए, thank you so much, this is all from my side. उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो, आपने यहाँ से काफी सारे पॉइंट सीखे हो जैम के बारे में, जो सारे पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए थे वो सारी बातें हमने इसमें कवर की है। तो अब जल्दी से अपनी जैम की तैयारी में जुड़ जाइए। आज से ही स्टार्टिंग बॉक्स को, है ना, जो स्टार्टिंग पॉइंट है जैम की तैयारी का, एक बड़ी जर्नी का, उसको क्लिक कर दीजिए और पढ़ते रहिए। तब तक के लिए अपना जरूर ध्यान रखो, स्वस्थ रहो एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में और बहुत सारी बातें करेंगे। Take care, thank you so much.